करवा चौथ को लेकर महिलाएँ काफ़ी उत्साहित हैं और खूब हर्षोल्लास के साथ महिलाएँ इस त्योहार को मना रही हैं। लेकिन इसी बीच हिंदू संगठन के द्वारा एक अलग ही माहौल बना दिया गया है। हिंदू संगठनों का कहना है कि हिंदू महिलाएँ करवा चौथ पर मुस्लिम महिलाओं द्वारा चलाए जाने वाला ब्यूटी पार्लर या फिर मेहंदी सेंटर नहीं जाएँगी। करवा चौथ के अवसर पर हिंदू संगठनों के द्वारा मुस्लिम महिला के द्वारा चलाए जाने वाला ब्यूटी पार्लर और मेहंदी सेंटर चलाने को लेकर खूब विरोध चल रहा है। उन लोगों का कहना है कि मुस्लिम ब्यूटी पार्लर लव जिहाद को लेकर काम करता है। इस वजह से हिंदू महिलाएँ मुस्लिम महिलाओं के द्वारा चलाए जाने वाला ब्यूटी पार्लर और मेहंदी सेंटर नहीं जाएँगी। इसको लेकर उत्तर प्रदेश में मुजफ्फरनगर के विधायक ने भी महिलाओं से अपील की है। आगे जानते हैं करवा चौथ को लेकर मुस्लिम और हिंदुओं के बीच कैसा माहौल बनाया गया है। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं Janta Junction. उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में विधायक के द्वारा हिंदू महिलाओं को अपील किए जाने के बाद से ही हिंदू संगठन खूब एक्टिव हो गए हैं और करवा चौथ की पूरे दिन मार्केट में घूम घूम कर मेहंदी लगाने वाली औरतें और ब्यूटी पार्लर में काम करने वाली औरतों की आईडी चेक कर रहे हैं। वो लोग पता लगा रहे हैं कि अगर महिला मुस्लिम है तो उन लोगों के द्वारा हिंदू महिला को कोई भी काम नहीं करवाना है। उन्होंने कहा कि आप लोग हिंदू महिलाओं के पार्लर में ही जाइए और उन्हीं लोगों से सेवाएँ लीजिए। मुस्लिम महिला और पुरुष के द्वारा चलाए जाने वाला पार्लर लव जिहाद के लिए काम करता है, इसलिए हिंदू महिलाएँ मुस्लिम महिलाओं की मेहंदी सेंटर या फिर ब्यूटी पार्लर में नहीं जाएँगी। करवा चौथ के अवसर पर हिंदू संगठनों के द्वारा पूरे मुजफ्फरनगर में तेरह मेहंदी सेंटर खोले गए हैं, जहां पर हिंदू महिलाएँ सेवा दे रही है। यानी कि इन सभी तेरह ब्यूटी पार्लर और मेहंदी सेंटर में हिंदू महिलाएँ काम कर रही है और हिंदू संगठनों का कहना है कि आप लोग इन्हीं तेरह सेंटरों से अपनी सेवाएं लें। उन्होंने पूरे मुजफ्फरनगर शहर में जाकर अपील की है कि करवा चौथ को लेकर जो भी महिलाएं मेहंदी लगवाना चाहती हैं वो आकर हिंदू संगठन के द्वारा चलाए जाने वाला ब्यूटी पार्लर और मेहंदी सेंटर में ही सेवा लें। मुजफ्फरनगर की खतौली विधानसभा सीट से भारतीय जनता पार्टी के विधायक विक्रम सैनी ने हिंदू महिलाओं से करवा चौथ पर ऐसी अपील की है कि जो भी महिलाएँ ब्यूटी पार्लर आज जा रही हैं उन्हें हिंदू महिलाओं के द्वारा चलाए जाने वाला पार्लर पर ही जाना चाहिए और वहीं से मेहंदी लगवानी चाहिए। विक्रम सैनी आगे कहते हैं कि वैसे तो सभी बहन बेटियों को मेहंदी अपने घर पर ही लगा लेनी चाहिए और ब्यूटी पार्लर नहीं जाना चाहिए। जो भी काम है वो आप अपने घर पर ही कर लीजिए, लेकिन अगर आप फिर भी पार्लर जाना चाहती हैं तो हिंदू महिलाओं के द्वारा चलाए जाने वाला पार्लर ही जाइए, क्योंकि अगर हमारी किसी भी बहन बेटी के साथ कुछ भी गलत हरकत होता है तो ये सही नहीं होगा, क्योंकि मुसलमानों के द्वारा चलाए जाने वाला पार्लर लव जिहाद के लिए बनाया जाता है। इस वजह से आप लोगों को हिंदू पार्लर में ही जाना चाहिए। मुस्लिम पार्लर में लव जिहाद का ही काम होता है और कोई भी काम नहीं होता। इसके साथ साथ विक्रम सैनी कहते हैं कि जहाँ पर हिंदू मुस्लिम की एकता की बात हम लोग करते हैं तो ये केवल एक तरफा होता है, सिर्फ हम लोग ही मुसलमानों को अपना भाई समझते हैं, लेकिन वो लोग हमें अपना दुश्मन समझते हैं। अगर वो लोग हमें अपना भाई समझते होते।
तो हमारे त्यौहार को मनाते, होली पर गुलाल लगवाते, दिवाली पर दीपक जलाते, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हम लोग सिर्फ उनके घर का खीर खाते हैं, लेकिन वो लोग हमसे गुलाल तक नहीं लगवाते। ये सभी बयान विक्रम सैनी के द्वारा दिया गया है, जो कि भारतीय जनता पार्टी से विधायक हैं। जब से विक्रम सैनी के द्वारा ये सभी बातें कही गई है और उन्होंने हिंदू महिलाओं से अपील की है, तब से मुजफ्फरनगर के पूरे बाजार में हिंदू संगठनों ने तहलका मचा दिया है। वो घूम घूम कर सभी मेहंदी सेंटर और पार्लर पर जा रहे हैं और महिलाओं की पहचान कर रहे हैं। जो महिलाएं मुस्लिम हैं, उनके कस्टमर अगर हिंदू हैं तो वो वहां से उन्हें हटा देते हैं और उन्हें कहते हैं कि आप लोग हिंदू महिलाओं के द्वारा चलाए जाने वाला पार्लर पे ही जाइए। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।